हाई फ्रेंड्स मैं प्रवासनी आप सबी को स्वागत करती हूँ मेरी किचिन पर आज हम बनाएंगे बादम मिल्चिक बादम मिल्चिक बनाने के लिए मैंने रात भर आट से दस बादम को इसे पानी में भीगो के रख दिया था अब हम इसके चिलके को छेल लेंगे देखिए कितने आराम से चिलका निकल रहा है अगर आप सबको इंस्टन्ट बादम मिल्चिक चाहिए तो बादम को उबले हुए पानी में डाल कर इसके चिलके को छेल के इसको ग्राइन करके भी यूज़ कर चकते हैं देखिए कितने आराम से चिलका इसका निकल रहा है अब हम बादम मिल्चिक बनाने की प्रोसेस में चलते हैं पहले हम क्यास के उपर प्यान मिठा कर उसमें हम दूद डालेंगे मैंने हम पर दो ग्लास दूद यूज़ किया है अब हम इसको बॉल करेंगे दूदी हम पर उबलने लगा है अब हम इसको तीन चे चार मिनिट तक उबालेंगे ग्यास के प्रिम को मिडियों प्रिम में रखकर इसे तीन चे चार मिनिट तक उबालेंगे अब हम बादम में दो से तीन चमश दूद डाल कर इसे अच्छी तरह से ग्रैंड कर लेंगे दूद को तीन से चार मिनिट तक वल्ड हो जाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे ग्रैंड किये हुए बादम डाल कर इसे भी हम और दो मिल्क के लिए पकाएंगे अब हम इसमें डाल देंगे सुगर दो से तीन बड़े चम्मच सुगर अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर चुटकी भर हल्दी पाउडर वो खिल्दी भी होती है और इससे थोड़ा सा कलर भी आएगा डाल कर इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कटे हुए काजू और बादाव डाल कर इसे हम दो मिनिट के लिए पकाएंगे ग्यास की फ्रेम को मेडियूम फ्रेम में रखकर इसे हम दो मिनिट के लिए पकाएंगे दो मिनिट पूरी हो चुके है इसका किन्नारी को इस तरह से चलाते हुए इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे दूद को थोड़ा सा गाढ़ा बनाने के लिए आप यहां पर कैस्टर पाउडर भी डाल सकते हैं मैंने आपर दूद को गड़ा बनाने के लिए हाप चम्मच आठा लिया है अब हम इसमें दो से तीन चम्मच दोड़ डालेंगे और इससे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे हाप चम्मच आठे को मैंने अच्छी तरह से मिला लिया है अब हम इसको दूद में डाल देंगे दीरे दीरे करके इसमें डालना है मैंने पहले दो चम्मच डाला है और इससे हम अच्छी तरह से मिलाएंगे उसके बाद हम और एक चम्मच डाल देंगे डाल कर इसे हम तो मिनिट के लिए और पकाएंगे दो मिनिट पूरे हो चुके है अब हम यास के फ्लंग को बंद कर देंगे और इसमें एक चम्मच इलाजिका पावडर डालेंगे इलाजिका पावडर डाल कर इसे हम अच्छी तरह से थंड़ी होने के लिए छोड़ देंगे उसके बाद हम इसको सर्फ करेंगे यह हमारी बादम मिल से रेड़ी है अगर आप सबको आज करेंगे अच्छा लगा है तो मेरे रेसिपिकल लाइक एंट सेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू फर वचिंग मैं वीटियो